दोस्तो देखो आज ना इस वीडियो में मैं आप सभी को ऐसी दोस्तो दो प्रकार की लाइने बताने वाला हूँ जी हाँ ऐसी दोस्तो दो प्रकार की लाइने बताने वाला हूँ दो प्रकार के सेंटेंस बताने वाला हूँ जो दोस्तो अगर कोई भी शादी शुदा औरत या फिर दोस्तो अगर कोई भी लड़की अगर दोस्तो आपके सामने ना ओ दोस्तो दो परकार की लाइने ओ दो परकार के सेंटेंसेस अगर दोस्तो आपके सामने बोलती है ना तो दोस्तो आप दोस्तो ऐसा दोस्तो समझ जान कि दोस्तो 101 टका मतलब दोस्तो 100 टका 100 क्या दोस्तो मैं दोस्तो बोलता हूँ 1000 टका उतना दोस्तो मतलब आपको पसंद करती है मतलब इसकी दोस्तो गैरेंटी मैं दोस्तो अभी यहाँ पर आपको दे सकता हूँ क्योंकि दोस्तो अभी जो मैं आपको दो परकार की लाइने दो परकार के सेंटेंसेस जो दोस्तो बताने वाला हो ना दोस्तो ओ दोस्तो जब दोस्तो कोई भी औरत किसी भी पुरुष के सामने जब दोस्तो बोलती है ना तो दोस्तो उसका मतलब ऐसा ही होता है कि दोस्तो ओ आपको पसंद करती है क्योंकि दोस्तों इसका दोस्तों खुद मैंने मेरे जिंदगी में अनभव दोस्तों किया है मैं दोस्तों बाकी लोगों के जैसा हवा हवाई बाते बताना सुनी सुनाई बाते बताना ऐसा दोस्तों मैं बिल्कुल भी नहीं करता तो दोस्तो आज का वीडियो भूत इंपोर्टेंट है ऐसा वीडियो और दोस्तो ऐसी जानकारी आपको दोस्तो यूटूब पर कही भी देखने के लिए नहीं मिलेगी तो दोस्तो वीडियो को पुरा देखें तो दोस्तो चलो शुरू करते हैं आज के इस थमाकेदार वीडि सेंटेंस है कि दोस्तों अगर कोई भी अवरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी लड़की अगर दोस्तों आपके सामने ना बातचीत करते समय आपको दोस्तों जश्ट ऐसा भूलती है कि काश आपके जैसा मेरा हस्बंड होता क्या बोला मैंने काश आपके जैसा मेरा हस्बंड होता या फिर दोस्तो कुई भी लड़की आपको दोस्तो ऐसा बोलेगी कि काश तुमारे जैसा मेरा बॉइफ्रेंड होता दोस्तो देखो एजो दो सेंटेंस है ना दोस्तो मतलब दोस्तो काश आपके जैसा मेरा हस्बंड होता काश आपके जैसा मेरा बॉइफ्रेंड होता त तो दोस्तों उसका दोस्तों मतलब अर्थ ऐसा ही दोस्तों होता है कि दोस्तों ओ आपको ना दोस्तों बहुत बहुत पसंद करती है अब दोस्तों आप ही मुझको बताओ कि दोस्तों काश आपके जैसा मेरा पती होता काश आपके जैसा मेरा हस्बंड होता इसका दोस्तों मतलब क्या होता है कि जो मेरा हस्बंड है ना मतलब जो मेरा पती है ना तो मतलब ओ मेरा पती एकदम बेकार है और आप ना एकदम अच् कि जो मेरा हस्बंड है ना ओ मेरा हस्बंड एकदम मतलब बेकार है और आप एकदम अच्छे हो और आप मुझे पसंदो इसका दोस्तो ऐसा मतलब होता है तो दोस्तो अभी उसके बाद जो दोस्तो दूसरे परकार का सेंटेंस है जो दोस्तो दूसरे परकार की लाईन है ओ दो दोस्तो कोन सी लाईन है कि दोस्तो जब दोस्तो आपना किसी भी अवरत के साथ या फिर किसी भी लड़की के साथ जब दोस्तो बातचित करोगे ना तो दोस्तो बातचित करते समय अगर दोस्तो ओ सामने वाली अवरत या फिर ओ सामने वाली लड़की अगर दोस्तो आपको न इतने अच्छे हो ना कि आपसे कोई भी अवरत या फिर कोई भी लड़की आपसे पट जाएगी मतलब दोस्तो ऐसा ना मतलब दोस्तो ओ अवरत खुद ऐसा बूलती है कि आप ना इतने सुन्दर हो ना और आप ना इतने ग्रेट हो ना कि कोई भी अवरत या फिर कोई भी लड़की आपको ना बूली नहीं सकती मतलब कोई भी अवरत या फिर कोई भी लड़की आपके उपर फिदा हो जाएगी ऐसा दोस्तो अवरत दोस्तो खुद बोलती है तो दोस्तो उसका तो मतलब ऐसा ही होता है कि दोस्तो ओ आपको पसंद करती है मतलब दोस्तो उस अवरत ने आपको बोला कि आपना इतने सुन्दर हो और इतने अच्छे हो कि कुई भी अवरत आपसे पट जाएंगी तो दोस्तों उसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप न, अगर मेरे उपर भी ट्राइ करोगे तो मैं भी आपसे पट जाओंगी उसका दोस्तो मतलब ऐसा होता है कि ओ अवरत आपको ऐसा दिखा रही है कि अगर तु थोड़ा सा भी ट्राय करेगा ना तो मैं तुमको ना नहीं बोलूंगी मतलब अगर तु मेरे उपर भी ट्राइ करेगा तो मैं भी तुझ से पट जाऊंगी इसका दोस्तो मतलब ऐसा होता है तो दोस्तो फिलहाल दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद खुश रहो, हैपी रहो, खुद का ख्याल रखो लब यू सो मच अल अफ यू